जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 7 नवंबर और 8 नवंबर के कन्या राशिफल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए नवंबर माह के ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, जानेंगे इन दो दिनों के बारे में सब कुछ विस्तार से, आपकी शिक्षा के बारे में, व्यापार के बारे में, प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन, पारिवारिक संबंध और स्वास्थ्य के बारे में, सभी के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास ही बने घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इन दो दिनों में कौन सी तिथि होगी, नक्षत्र क्या होगा, योग क्या बनेगा और चंद्रमा की स्थिति कैसी रहने वाली है। तो बात करते हैं सत, सात नवंबर के बारे में। सात नवंबर शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि सुबह साढ़े नौ बजे तक, उसके बाद एकादशी तिथि शुरू हो जाएगी और इस दिन पूर्व भाद्रपद नक्षत्र रहेगा। व्याघात नाम का एक योग बन रहा है। गुरुवार का ये दिन है और सुबह साढ़े पाँच बजे तक चंद्रमा कुंभ राशि में रहेंगे, उसके बाद मीन राशि में चले जाएंगे। आठ नवंबर का दिन शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि, जिसे कि प्रबोधिनी एकादशी, देवउठनी एकादशी या देव उत्थान एकादशी के नाम से जाना जाता है। बहुत ही शुभ ये एकादशी होती है। इस दिन उत्तर भाद्रपद नक्षत्र रहेगा और हर्ष नाम का योग भी बन रहा है। ये शुक्रवार का दिन है और शुक्रवार के दिन एक इस एकादशी का आना बेहद शुभ है। चंद्रमा मीन राशि में है, सूर्य तुला राशि में है, विशाखा नक्षत्र है। तो इन ग्रह नक्षत्रों के आधार पर अब हम जानेंगे कि ये जो एकादशी है, ये जो दो दिन हैं, ये आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों, ये जो एकादशी का दिन है ये बहुत महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि इस दिन भगवान विष्णु चार माह के बाद अपनी निंद्रा से जाग, जागेंगे, जिसे चतुर्मास कहा जाता है। तो चतुर्मास समाप्त होगा और इस देवउठनी एकादशी के दिन से सभी मांगलिक कार्यों की शुरुआत हो जाएगी। शुभ कार्य जैसे विवाह होना, गृह प्रवेश होना, सभी मांगलिक कार्य इस समय से शुरू हो जाएगी। और वहीं इस दिन तुलसी विवाह की परंपरा भी होती है। दोस्तों, ये जो कार्तिक माह होता है ये अपने आप में ही एक भगवान विष्णु का महीना होता है और ऐसे में ये जो तुलसी होती, ये जो एकादशी होती है, तुलसी विवाह होता है, ये बहुत महत्वपूर्ण रखते हैं, इस दिन को बहुत ही महत्वपूर्ण बनाते हैं। इस दिन यदि कुछ उपाय किए जाएं तो आप अपने जीवन से किसी भी तरह की परेशानी से निजात पा सकते हैं। और ये दिन भगवान विष्णु की आराधना करने का, माँ लक्ष्मी की आराधना करने का बड़ा पर्व होता है। साथ ही ये शुक्रवार के दिन पड़ रहा है, जो माँ लक्ष्मी का दिन माना जाता है, तो बहुत ही अच्छा ये समय रहने वाला है। तो हम इस दिन के बारे में आपको बाद में बताएंगे। वीडियो के अंत में हम आपको बताएंगे कि आपको क्या उपाय करना चाहिए और आपके लिए क्या शुभ रहेगा, क्या क्या कार्य आपको इस दिन करने चाहिए। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इन दो दिनों में आपके लिए स्थितियां कैसी बन रही हैं, किन चीज़ों से लाभ मिलेगा, किन चीज़ों में आपको सावधानी बरतनी होगी, तो सब कुछ जानते हैं। चलिए, ये जो चंद्रमा की स्थिति है ये आपके सातवें भाव में है और सातवें भाव में चंद्रमा अच्छे रिजल्ट्स देते हैं। चंद्रमा जो होते हैं हमारे मन के कारक होते हैं, तो जब चंद्रमा अपनी स्थिति बदलता है, शुभ भाव में होता है, तो आपको शुभ रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं, आपका दिन अच्छा जाता है। लेकिन जब अशुभ ग्रह के साथ होता है तो आपको मानसिक तनाव देता है, चिंता देता है। तो सातवां भाव आपके लिए अच्छा है, लेकिन थोड़ी सी सावधानी तो इसमें आपको बरतनी होगी। आप आज काफ़ी वक्त गप्पे मारने में गुजार सकते हैं इन दो दिनों में, तो अपने शब्दों का चुनाव आपको सोच समझ कर करना होगा। आपको किससे क्या कहना है, आप किससे क्या कह रहे हैं, इस बात का ध्यान आपको रखना होगा, क्योंकि आपके ही शब्दों को तोड़ मरोड़ कर आपके खिलाफ इस्तेमाल किया जा सकता है। तो अच्छा होगा कि आप बेकार के गप्पे मारने बंद करें और काम की बात करें और अपने शब्दों का चयन सही रखें। अगर आपका आपके विरोधियों से झगड़ा चल रहा है तो ध्यान रहे कि वे अपने कौशल से आपको हराने की कोशिश कर सकते हैं, इसीलिए अपना पूरा फोकस अपने काम पर रखें, सारा ध्यान काम पर रखना है और अपने काम को पूरा करना है। विरोधियों को खुद पर हावी ना होने दें, खुद उन पर हावी रहें। आज आपको उनसे आगे निकलना है, उनकी हर एक बात को फेल करना है। वे ये चुपचाप बैठने की घड़ी नहीं है, अपने आप को आगे ले जाने की घड़ी है। ये जो परिस्थिति है ये नौकरी करने वाले लोगों के लिए सबसे अधिक मायने रखती है। ऑफिस में आज अपने कार्य की सराहना आपको करानी है, अपने कार्य को पूर्ण करना है, व्यर्थ की बातों में समय बिल्कुल नहीं बिताना है, क्योंकि आज आपके जो सहकर्मी हैं वो आपको पछाड़ने की कुछ रणनीति बना सकते हैं या फिर आपको नीचा दिखाने की, तो उसमें आपको पूरी सावधानी रखनी है, सिर्फ अपने काम पर ध्यान देना है। अगर किसी पर आपका कोई बकाया धन है तो आज उसकी वसूली हो सकती है। दूसरे क्षेत्रों से भी आज पैसा आने के आपके लिए संकेत बने हुए हैं। आज कहीं से आपके पास पैसे आ सकते हैं। किसी को उधार दिया हुआ था तो वो आपको पैसे दे सकता है, तो कहीं ना कहीं से पैसे आने का संकेत इन दो दिनों में आपके लिए बने हुए हैं। यदि आपने कोई कर्ज लिया है तो उसको भी आप चुकता कर सकते हैं, यानी कर्ज लेना और देना ये दोनों ही कार्यों के लिए ये बड़ा ही अच्छा समय रह सकता है। दोनों ही कार्य आपके इन दिनों में हो सकते हैं। यदि हम प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन और पारिवारिक जीवन की बात करें तो आप अगर अविवाहित हैं, पार्टनर की खोज कर रहे हैं, तो इसमें आपको इस समय कामयाबी मिल सकती है। पिछले दिनों आपको जिन कार्यों में सफलता नहीं मिली उनमें आज कामयाबी मिल सकती है। आज आपके पारिवारिक सदस्य आपके लिए बड़े ही खुशी का इजहार करेंगे। आज आपके परिवार में आपके लिए कोई रिश्ता आ सकता है। अगर आप अविवाहित हैं और विवाह के योग्य हैं तो आपके लिए रिश्तों की शुरुआत हो सकती है। तो आपको चयन करना है कि कौन सा रिश्ता आपके लिए सही है। तो आज का जो परिणाम है वो आपके लिए आनंददायक रहेगा, आनंद देने वाला परिणाम आज आपके लिए रहने वाला है। परिवार का माहौल आज आपके लिए अच्छा बना रहेगा, परिवार में खुशियां रहेंगी और सभी परिवार वाले आज आपकी बात भी मानेंगे। तो कोई भी निर्णय आपको लेना है परिवार वालों को आप बताएं और आपका पूरा परिवार आपके साथ होगा। विवाहित जातकों के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहेगा। अपने साथी के साथ आप किसी धार्मिक स्थल पर जा सकते हैं, कोई पूजा पाठ आप करा सकते हैं। जीवन साथी के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। जीवन साथी आपकी आपके लिए चिंता भी जाहिर कर सकता है, जिससे आपको ये एहसास होगा कि वो आपके लिए कितना मायने रखता है, आपकी कितनी केयर करता है। तो उसको आप भी सपोर्ट कीजिए। जीवन साथी के लिए ये लाभ का अवसर होगा, वो आपके हर कार्य में सहायता देगा और अपने साथी की तरफ से आपको लाभ की प्राप्ति भी हो सकती है। संतान की तरफ से कोई खुशखबरी आपको सुनने को मिल सकती है। संतान आज आपकी बात मानेगी, जिससे मन आपका प्रसन्न रहेगा। साथ ही आज शिक्षा की यदि हम बात करें तो विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर फोकस करना होगा। आज विद्यार्थी व्यर्थ की बातों में समय समय गंवा सकते हैं, तो उन पर पेरेंट्स को ज़रूर नज़र रखनी चाहिए और उनको पढ़ाई पर अपना ध्यान केंद्रित करना चाहिए, क्योंकि इस समय की जो पढ़ाई होती है वो सबसे महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि अभी आने वाले दिनों में एग्ज़ाम भी होंगे और उनकी तैयारियां आपको अभी शुरू कर देनी चाहिए तो आपके लिए अच्छा होगा, ताकि आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिल सकें। तो व्यर्थ की बातों में समय अपना ना गंवाएं, अपनी पढ़ाई पर फोकस करें। अगर नहीं कर पाते हैं तो मेडिटेशन करें, योग करें, जो आपको अपनी पढ़ाई की तरफ मन को लगाएगी, आपको एकाग्र कर पाएगी। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो अगर आप बीपी जैसी किसी परेशानी से प्रभावित हैं तो खुद को तनावपूर्ण महसूस कर सकते हैं। तो इस समस्या का हल आपको निकालना है। गहरे और लंबे सांस लें और इस तरह का तरीका अपनाकर आप इसका हल निकाल सकते हैं। थोड़ी फिटनेस पर ध्यान दें, बाहर के खान पान से बचें और नियमित रूप से व्यायाम करें। थोड़ी सी ही व्यायाम करें, चाहे थोड़ा सा टहलें आप, लेकिन आप टहले ज़रूर। ख़ासतौर से जो सिक्सटी अबव हैं, जो साठ के पार व्यक्ति हैं, उनको अपनी सेहत का ख़ास तौर पर इस समय ध्यान रखना चाहिए, ताकि आपकी जो स्वास्थ्य स्थिति है वो ठीक ठाक रहे।
अब हम बात करते हैं एकादशी के बारे में। दोस्तों, ये एकादशी जैसा मैंने कहा बहुत ही महत्वपूर्ण एकादशी है। इसे देवोत्थान एकादशी कहा जाता है। इस दिन देवों को उठाया जाता है, भगवान विष्णु को इस दिन उठाया जाता है शयन से। और इसके साथ ही माँ लक्ष्मी की प्रार्थना करने का भी ये दिन है। इस दिन उपाय भी आपको करने चाहिए। और यदि तुलसी विवाह कहीं आपको दिखता है, तुलसी विवाह होता है, तो उसके आप साक्षी बने, उसमें आप हिस्सा लें। तुलसी विवाह का मतलब होता है साक्षात भगवान विष्णु का आवाहन करना। तो इस दिन देवताओं की भी सभी, भगवान विष्णु के साथ सभी देवताओं की पूजा अर्चना भी की जाती है। अगर आप व्रत रखते हैं तो बहुत अच्छा है, और वरना आप सुबह की शुरुआत भगवान विष्णु की पूजा अर्चना के साथ करें, साथ में माँ लक्ष्मी की पूजा भी करें और तुलसी विवाह का आप साक्षी बने। साथ ही आप उपाय कर सकते हैं। उपाय इस दिन, उपाय जो होते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। जो लोग प्रेम विवाह करना चाहते हैं, अविवाहित हैं, उनको इस दिन क्या करना चाहिए? थोड़ी सी चने की दाल, थोड़ा सा गुड़, केसर आप भगवान विष्णु मंदिर में ले जाकर भगवान विष्णु को अर्पित करें और उनसे अपने विवाह के लिए प्रार्थना करें तो प्रेम विवाह भी हो सकता है और विवाह में आने वाली बाधाएं भी दूर हो सकती हैं। साथ ही इस दिन आप किसी सफ़ेद मिठाई का या फिर खीर का भोग भगवान विष्णु को लगाएं और उसके आप खुद भी अर्पित करें और उसको प्रसाद रूप में भी बांटें। यह आपके लिए सुख समृद्धि का उपाय होगा। और इस दिन तुलसी की पूजा करना तो आप बिल्कुल ना भूलें। तुलसी की पूजा करना, उसके नीचे एक दीपक जलाना शाम के समय इस दिन को बहुत ही विशेष बनाता है। तुलसी विवाह भी है तो आप अपनी मनोवांछित इच्छा इस समय पूरी कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।